Hello everyone, welcome welcome to English with Shalini. और आज के इस वीडियो में हम एक स्टोरी पढ़ेंगे। स्टोरी है Nagamandala की, जिसे लिखा है Girish Karnad ने। ये एक ड्रामा है, एक, एक प्ले है जिसे उन्होंने लिखा है, इसके ऊपर मूवी भी बनी है। तो आप Girish Karnad को तो जानते ही होंगे, बहुत ही बड़े ड्रामाटिस्ट एंड एक्टर, प्रोड्यूसर। तो उनकी ये स्टोरी है। उन्होंने ये स्टोरी अपने मेंटर ए के रामानुजन से सीखी थी और उन्होंने ये ड्रामा में इसको यूज़ किया है अपने इस Nagamandala में। तो इस स्टोरी को हम पढ़ेंगे। तो ये जो कहानी शुरू होती है एक टेंपल से, एक मंदिर से, ऐसा मंदिर जो जीर्ण शीर्ण है, जहाँ कोई देवता की मूर्ति नहीं रखी है। और इस टेंपल में एक आदमी बैठा है, आदमी एक ड्रामाटिस्ट है, प्ले राइट है, जो कि नाटककार है। तो वो बार बार अपनी आँखें खोलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसकी आँखें बंद हो जा रही है। तो किसी तरह वो उस रात को जागना चाहता है। और वो चूँकि ये जो ड्रामा है स्टेज में प्ले हो रहा है, तो वो ऑडियंस को बता रहा है कि कैसे उसको एक कर्स मिला है, एक उसको श्राप मिला है किसी मॉन्क से, किसी साधु से, कि अगर आज की रात वो सो गया तो वो उसकी आखिरी रात होगी, उसकी मौत हो जाएगी, इस तरह से। फिर ये सारी बातें बताता है वो। फिर वो बताता है क्योंकि इस जो फ़कीर ने जो कर्ज दिया था इस वजह से उसकी मौत होने वाली है, तो उसको ज़रूरी है कि उसको जागना ही पड़ेगा, उसको अगर ज़िंदा रहना है तो, इस तरह से। तो पहले तो उस आदमी को लगता है कि, और उस आदमी को ये भी कहा था फ़कीर ने कि उसको पूरे मंथ में एक रात ऐसी होनी चाहिए जिसमें उसको पूरी रात जागनी है। लेकिन हर बार सोचता था वो कि एक रात जागना क्या मुश्किल है, लेकिन किसी भी तरह से उसको नींद आ जाती थी। तो ये उसकी अंतिम रात थी जिसमें उसको जागना था। तो वो बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ है कि अगर मैं जाग नहीं पाया तो क्या होगा, मेरी मौत हो जाएगी, इस तरह से। तो फिर आगे वो कहता है कि आखिरी रात है, किसी तरह से मुझे बचना है। और वो उस फ़कीर से भी पूछता है कि आखिर ऐसा मैंने क्या किया जिसकी वजह से मुझे एक कर्ज मिला है, ऐसा श्राप मिला है। तो फ़कीर कहता है कि तुम प्ले लिखते हो, तुम ड्रामाटिस्ट हो और तुमने इतनी बुरी बुरी प्लेस लिखी हैं कि लोग तुम्हारे प्ले को देखते देखते सो जाते हैं और उनको नींद आती है। तो सारी नींद मिलके एक, एक तरह से कर्स बन गए हैं और उस कर्स इसमें ऐसा हो गया कि तुमको कभी नींद नहीं आएगी और उसको तुमको उससे बदला लिया जाएगा, इस तरह से वो कहता है। मतलब तुमको एक तरह से बेसिकली कहता है तुमको सज़ा मिलेगी इतनी बोरिंग प्ले लिखने के लिए। तो बोलता है किसी भी तरह इस रात मुझे आ, बचना है। और फिर वो प्रॉमिस करता है अपने इससे, अपने मॉन्क से, साधु, साधु से वो प्रॉमिस करता है कि कभी भी वो प्ले लिखेगा ही नहीं, बुरा प्ले तो दूर की बात है, वो प्ले ही नहीं लिखेगा। और आज के बाद किसी भी स्टोरी से, किसी भी प्ले से उसका कोई नाता नहीं रहेगा, कोई कनेक्शन नहीं रहेगा, ना वो स्टोरी सुनेगा ना सुनाएगा, इस तरह से वो प्रॉमिस करता है।
फिर अचानक उस प्ले राइट को, उस आदमी को कुछ आवाज़ें सुनाई देती है। तो सडनली वो देखता है कि सामने फ्लेम्स नज़र आती हैं। फ्लेम्स क्या होता है? जो दिए की लौ। और ये जो लौ थी, जो लैम्प की जो लौ थी, वो बस हवा में फ्लोट हो रही थी। ना उसमें कोई दिया था, ना कुछ था, बस अपने आप से वो फ्लोट हो रही थी। तो ऐसा स्टोरीज में कहा जाता है, लेजेंड्स में कहा जाता है कि जब सारे लोग सो जाते हैं और सारे घरों के जो जो लोग सोने चले जाते हैं तो वहाँ जो दिए जलते रहते हैं, वहाँ से फ्लेम्स निकल के आते हैं और एक जगह पे वो गैदर हो जाते हैं, इकट्ठा हो जाते हैं और वहाँ वो बातें करते हैं, स्टोरी सुनाते हैं, गॉसिप करते हैं। तो वो जो फ्लेम्स हैं वो बताती हैं कि वो बहुत जल्दी से यहाँ आ गई हैं और क्योंकि एक फ्लेम बताती है कि उसके घर में बहुत जल्दी लोग सोने चले गए तो वो बहुत जल्दी वहाँ पर आ गया और वो फिर अपनी अपनी स्टोरी सुनाते हैं, गॉसिपिंग करते हैं, खिलखिलाते हैं और वो ऐसे बिहेव करते हैं जैसे कि वो फ्लेम्स नहीं हो बल्कि लड़कियाँ हों। लड़कियाँ जो गिगलिंग कर रही हैं, जो हंस रही हैं, खिलखिला रही हैं, एक दूसरे के घर की कहानी सुना रही हैं कि मेरे घर में ये हुआ, उसके घर में ये हुआ, इस तरह से। फिर वो अपनी स्टोरी बताती है। अब एक स्टोरी जो रहती है, एक साड़ी पहने रहती है, वो जो फ्लेम के फॉर्म में रहती है, फ्लेम जो रहती है स्टोरी के फॉर्म में रहती है, वो बताती है कि आ, मैं जिस घर में रहती हूँ उस उस घर में जो ओल्ड कपल रहता था, जो मतलब जो बूढ़ा बूढ़ी रहते थे, तो लेडी जल्दी सोने चली गई और काम फिनिश कर लिया उसने। फिर वो अचानक वो देखती है कि उसके बेडरूम से एक यंग सी लड़की निकलती है साड़ी पहने हुए और भागती हुई गई वो। तो वो अपने हस्बैंड से पूछती है कि ये कौन है करके, तो उसका हस्बैंड तो सोते रहता है, वो बोलता है नहीं मालूम मुझे ये कौन है करके। तो अब ये जो चीज़ हमारे राइटर ने बहुत ही ब्यूटीफुली बताई है कि इस हर इंसान के पास एक अपनी स्टोरी होती है, एक कोई बातें होती हैं जो दूसरों को बताना चाहता है और एक सॉन्ग होता है। तो उस ओल्ड लेडी के पास भी ये स्टोरी थी, लेकिन वो अपनी बातों को अपने मन में छिपा के रखती थी, किसी से वो शेयर नहीं करती। तो जब एक दिन दोपहर में वो सोते रहती है तो वो जो स्टोरी उसके मुंह से निकल जाती है, जब वो खर्राटे भरते रहती है तो उसकी स्टोरी उस मुंह से उसके निकल जाती है और वो एक लड़की का फॉर्म इख्तियार कर लेती है, एक लड़की बन जाती है वो। और वो जो उसकी जो स्टोरी है वो साड़ी पहन के एंटर करती है उस टेम्पल में, उस मंदिर में। तो अब वो जो स्टोरी है वो वुमेन है और वो पास थी, तो उसने एक लेडी के फॉर्म में लिया है और स्टोरी टेम्पल में एंटर करती है। तो जब अपनी स्टोरी सुनाने लगती है तो सब बेचैन हो जाते हैं कि टेम्पल में फ्लेम कहती है कि हम लोग सुनने के लिए बहुत बेकरार हैं, तुम स्टोरी बताओ, हम आपको क्या स्टोरी सुनाना चाहती हो। जब वो बोलती है कि मेरी स्टोरी है, तो बोलती है तुमको सुनाने से क्या फ़ायदा, तुम तो फ्लेम हो, तुम स्टोरी को सुनोगी और बस अपने तक ही रखोगी, तुम किसी से शेयर नहीं कर पाओगी। तो मुझे तो ऐसे लोगों को स्टोरी सुनाना है जो इस स्टोरी को शेयर कर सके, लोगों को, बहुत लोगों को बता सके, तब मुझे जाके चैन आएगा, इस तरह से बोलती है। तो वहाँ पर वो मैन रहता है, वहाँ पर ड्रामाटिस्ट भी रहता है जो सारी बातों को छुप के सुनते रहता है। अब वो अपने जहाँ छुपे रहता है वहाँ से निकल के आ जाता है जो पिलर के पीछे से, और बोलता है नहीं तुम तुम रुको रुको रुको, मैं स्टोरी सुनूँगा तुम्हारी, क्योंकि वो प्ले राइट था तो उसको जनरली ये मतलब यूजुअल है कि उसको इंटरेस्ट आएगा स्टोरी में। तो वो बोलता है कि मैं स्टोरी सुनूँगा। तो वो पूछती है तुम कौन हो? तो वो बताता है कि मैं प्ले राइट हूँ और मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ है। फिर वो बोलती है ठीक है मैं तुमको स्टोरी सुनाती हूँ, लेकिन तुम प्रॉमिस करो कि तुम इस स्टोरी को किसी और को सुनाओगे और फिर इस तरह से ये जो सिलसिला है चलते रहना चाहिए। लेकिन फिर अचानक से उस मैन को याद आता है, अरे ये स्टोरी तो मैं नहीं सुन सकता क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया है उस मॉन्क को कि अगर मैं स्टोरी से किसी प्रकार का वास्ता रखूँगा तो फिर मेरी मौत हो जाएगी। तो कहता है नहीं नहीं मुझे स्टोरी नहीं सुननी। फिर फिर वो स्टोरी जाने लगती है, तो फिर बोलती ठीक है मैं जा रही हूँ। लेकिन उस ड्रामाटिस्ट के मन में क्यूरियोसिटी पैदा हो जाती है कि ये स्टोरी क्या है जिसको मैं सुनना चाहता हूँ करके। तो बोलता है कि ठीक है ठीक है मुझे स्टोरी सुनाओ, मैं सुनूँगा तुम्हारी स्टोरी और इसको मैं पास ऑन भी करूँगा किसी और को। फिर वो स्टोरी सुनाने लगती है। फिर वो लेकिन बोलती है, वो बोलता है जो ड्रामाटिस्ट बोलता है एक शर्त है, तुम्हारी स्टोरी इतनी अच्छी होनी चाहिए कि पूरी मेरी मेरी रात को जगा सके, मेरे को नींद नहीं आनी चाहिए क्योंकि मुझे कर्ज मिला है करके वो सारी बातों को बताता है। तो फिर स्टोरी अपनी शुरू करती है। वो बोलती है कहानी एक लड़की की है, रानी की। रानी बहुत ही यंग लड़की थी और उसकी शादी शादी फिक्स हो जाती है। लड़की इतनी सुंदर रहती है, उसके बहुत ही घने बाल रहते हैं, उसके घने बाल उस चोटी करती है तो उसकी चोटी को देख के ऐसे लगता है जैसे कि किंग कोबरा हो, इस तरह से <clears throat> बहुत ही सुंदर रहती है वो। उसके जब माता पिता ने उसको बहुत ही प्यार से रखा रहता है और लेकिन जब वो उसके लिए लड़का चूज़ करते हैं तो लोग ये बस ध्यान देते हैं कि लड़का इकलौता लड़का रहता है, इसके माँ बाप भी नहीं रहते, उसके भाई बहन भी नहीं रहते, लड़का बहुत ही अमीर रहता है, रिच रहता है, तो उससे वो लोग शादी कर देते हैं उसकी। और लड़के का नाम रहता है अपर्णा। अपर्णा का मीनिंग होता है एनी एनी मैन, मतलब कोई भी आदमी हो सकता है इस तरह से। तो ये जो स्टोरी है, ये जो Girish Karnad की स्टोरी है, ये फेमिनिस्टिक स्टोरी है, नारीवादी स्टोरी है। तो जब होता ये है कि उसकी शादी होती है, फिर शादी करके वो अपर्णा के साथ आती है। फिर अपर्णा उससे बोलता है तुम अपना सारा सामान वामान लेके आ गई हो, कुछ सामान छूटा तो नहीं है? तो वो बोलता है नहीं नहीं कुछ सामान नहीं छूटा है। फिर वो कहती है हाँ मैं लेके आ गई हूँ। फिर वो अपर्णा बस उससे बस इतना ही बोलता है कि तुम मेरे लिए पूरा खाना प्रिपेयर करके रखना, अब मैं जा रहा हूँ, मैं कल दोपहर में आऊँगा और मैं खाना खाऊँगा और फिर मैं चला जाऊँगा, इस तरह से कहता है। और कोई बात नहीं करता उससे, अपनी नई नवेली दुल्हन से कुछ भी बातें नहीं करता है और वो चला जाता है। और ना सिर्फ वो जाता है बल्कि उसके डोर को लॉक कर देता है, बाहर से लॉक कर देता है। जब रानी जाती है पास में तो खोलने का प्रयास करती है तो डोर खुलता नहीं, उसे दिखता है कि खिड़की से कि वो लॉक करके गया है।
तो अपर्णा जो होता है ना, अपर्णा बहुत ही ख़राब इंसान रहता है, बहुत ही ज़्यादा कहना चाहिए वाहियात किस्म का रहता है। वो हर रात अपनी मिस्ट्रेस के पास जाता है, उसी के साथ अपना रात गुजारता है। रानी को तो उसने ऐसे ही एज ए मेड मतलब शादी की थी उससे। तो वो बहुत ही रानी बहुत ही यंग इनोसेंट रहती है, उसको बहुत ज़्यादा दुख होता है और उसको समझ नहीं आता ये सब क्या हो रहा है उसके साथ, उसकी किस्मत में क्या लिखा है करके। और बहुत ही रोती है, बहुत ही अपने पेरेंट्स को याद करती है और तरह तरह के ड्रीम्स देखती है, हर हर दिन ये सिलसिला चलते रहता है और वो बहुत याद करती है, अपने पेरेंट्स को मिस करती है। उसको समझ नहीं आता ये अपर्णा किस तरह का इंसान है जो नई नवेली दुल्हन को छोड़ के ऐसा चला गया करके। और फिर वो सपने में अजीब अजीब तरह की चीज़ें देखती थी और जैसे कोई ईगल उसको उठा के ले जा रहा है इस तरह से। और किसी भी हाल में वहाँ से वो जाना चाहती थी, उस जगह में वो रहना नहीं चाहती थी, क्योंकि वो हर हर दिन वो कैदी की तरह रहती थी। बस अपर्णा आता था, खाना खाता था और खाना खा के चला जाता था दोपहर में और वो फिर फिर नेक्स्ट डे दोपहर में आता था इस तरह से। और ना उससे कोई बात करता था ना कुछ, अगर वो कुछ बोलने का प्रयास करती थी तो उसको चुप करा देता था वो। तो फिर क्या होता है कि वो नेक्स्ट डे जब आता है लंच करने के लिए तो वो कुछ बात करने की कोशिश करती है, लेकिन उसे वो हमेशा की तरह चुप करा देता है, चुप रहो करके, बातें मत करो, चुपचाप मुझे लंच सर्व करो इस तरह से, और फिर फ़ौरन वो चला जाता है। अब क्या होता है, सडनली वहाँ पर एक एक महिला आती है कि क्रूदावा नाम रहता है उसका। क्रूदावा का मतलब होता है ब्लाइंड वुमन। वो बहुत ही मतलब ब्लाइंड वुमन रहती है, अंधी औरत रहती है। वो अपने अपने बेटे के साथ वहाँ पर आती है, उसके कंधों में बैठ के आती है। वो अपर्णा की मदर की बेस्ट फ्रेंड रहती है। तो दोनों बेस्ट फ्रेंड रहते हैं, तो वो सोचती है कि जो जो अपर्णा है अपने लिए ब्राइड लेके आया है, बहू लेके आया है, तो मेरा ये फ़र्ज़ बनता है कि मैं उसकी बहू से मिलूँ, इस तरह से वो आती है। लेकिन चूँकि अपर्णा का जो बिहेवियर बहुत ही गंदा रहता है, ख़राब रहता है, तो उन लोग थोड़ा इस टाइम में आते हैं जिस टाइम में अपर्णा से मुलाकात ना हो। तो इस तरह से जब आते हैं तो जब देखते हैं कि डोर बाहर से लॉक है तो उनको बहुत आश्चर्य होता है, अब कहाँ गए, अभी अभी तो शादी हुई, कहाँ चले गए इस तरह से। फिर दोनों की बातें होती हैं। अपर्णा कुरुदावा को बताता है कि डोर तो लॉक है, तो अब अब जो उसका जो एक बात और होती है कि ये जो लड़का जिसके साथ वो आए रहती है कुरुदावा, उसका नाम रहता है कपन्ना। कपन्ना उसका बेटा रहता है, वो यंग लड़का रहता है। फिर वो बोलता है तुम किससे कैसे मिलोगी माँ, डोर तो लॉक है और पता नहीं जब डोर लॉक है तो अंदर कोई नहीं होगा। तो फिर वो वो कहीं चली गई होगी, तुम्हारी जो बहू है कहीं चली गई होगी, इस तरह से उन लोग सोचते हैं।
लेकिन कुरा, कुरुदावा सोचती है कि नहीं नहीं, जब मैं आई हूँ तो किसी भी तरह से मिल के ही जाऊँगी। तो फिर उन लोग विंडो से झांकते हैं। तो जब वो विंडो से झांकते हैं तो रानी उनको देख लेती है और कौन है कौन है करके पूछती है। फिर कुरुदावा बताती है कि मैं तुम्हारी मदर इन लॉ की बेस्ट फ्रेंड थी और फिर बताती है सारा चीज़ मैं तुमसे मिलने आई हूँ। तो जब वो रानी उससे मिलती है, उससे बातें करती है तो वो बहुत ही उसको अच्छा लगता है, वो रोने लगती है, वो अपनी सारी बातें बताती है क्या उसके साथ हो रहा है और बोलती है कि किसी तरह से मैं अपने पेरेंट्स के पास जाना चाहती हूँ, मैं यहाँ नहीं रहना चाहती, मैं यहाँ पे कैद होकर हूँ, प्लीज़ मेरी हेल्प करो, इस तरह से वो बोलती है। तो कुरुदावा बोलती है कि ठीक है मैं तुम्हारी हेल्प करूँगी और वो अपने जो बेटे को बुलाती है, कपड़ना को बुलाती है और बोलती है कि तुम तुरंत घर जाओ और वहाँ एक वुडन बॉक्स है, एक लकड़ी का बॉक्स है, उस उसको लेके आओ तुम। तो वो जाता है, चला जाता है, पहले तो इनकार करता है कपन्ना कि क्या तुम दूसरे के बातों में टांग अड़ा रहे हो माँ करके, लेकिन फिर चला जाता है। फिर वो कुरुदावा उसको बताती है, रानी को बताती है कि चूँकि मेरी मतलब जब मैं यंग थी, अभी तो बूढ़ी हो गई है, तो बोलती है जब मैं यंग थी तो मैं पहले से ही मैं ब्लाइंड थी, मैं अंधी थी, तो मेरी शादी तो नहीं हो पा रही थी। तो एक बार क्या हुआ कि हमारे दरवाजे पे एक साधु आया और उसने बहुत, मैंने उसकी बहुत सेवा की, बहुत ज़्यादा दिल से सेवा करी। तो उस साधु ने मुझे रूट्स दिए, कुछ जड़ी बूटी दी और उसने कई साइज़ के जड़ी बूटी दिए, मीडियम, लार्ज और स्मॉल, इस तरह से। और उसने कहा कि जब तुम इस रूट का पेस्ट बनाओगे और किसी को भी तुम खिलाओगे, किसी भी मैन को खिलाओगे, तो वो तुम्हारे प्यार में मतलब गिरफ्तार हो जाएगा, तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करेगा। तो इस तरह से तुम उससे शादी कर लेना, तुम्हारी ज़िंदगी अच्छे से बीत जाएगी। इस तरह से एक तरह से उसको आशीर्वाद देता है साधु। तो पहले वो कहता है, वो कहती है कि पहले तुम छो, सबसे छोटा वाला यूज़ करना, ये जो तुम्हारा, वो उसको बता देती है कि तुम्हारा जो ये अपर्णा है, तुम्हारा जो तुम्हारा जो पति है अपर्णा, वो किसी मिस्ट्रेस से मिलने जाता है, किसी बाहरी लड़की से मिलने जाता है, ऐसे करके बताती है। तो वो तो वो जो बाहरी जो लड़की है उससे पीछा छुड़ाने के लिए तुमको कुछ उसको जड़ी बूटी खिलाना पड़ेगा, फिर वो तुमसे प्यार करेगा, इस तरह से। तो अगर तुम ऐसा होता है तो तुम अगर वो ये काम नहीं करेगा छोटा साइज़ का तो तुम मीडियम साइज़ का यूज़ कर लेना, इस तरह से वो बताता है, बताती है। फिर क्या होता है कि कुरुदावा को एक लड़का, कुरुदावा को एक लड़का विजिट करने आता है, बता, बताती है कि कैसे उसके साथ क्या हुआ था कि एक लड़का आया उसके गांव में और वो उस लड़के को उसने उस रूट को खिला दिया, करी में मिला के, सब्जी में मिला के। तो जब उसको खिला दिया तो वो लड़का बहुत ज़्यादा मतलब उसके प्यार में पड़ गया, उसको बहुत ज़्यादा केयर करने लगा और इस तरह से उसके प्यार में पड़ गया कि वो अपने घर वापस ही नहीं गया। और ऐसे लगता था कि सिर्फ मौत ही उनको जुदा कर पाई और सिर्फ मौत ही ऐसा, मौत की वजह से ही वो मतलब उन लोग जुदा हो पाए, अदरवाइज़ उन लोग पूरी ज़िंदगी साथ रहे। इस तरह से वो बताती है अपनी स्टोरी। तो तुम्हारे साथ भी ऐसा होगा, तुम्हारा हस्बैंड तुम्हारा गुलाम हो जाएगा और तुम और तुमसे प्यार करेगा और तुम इस रूट्स को खिला दो तो।
अब रानी ये सुन लेती है और उसे क्रोधावा उसे सबसे छोटा रूट देती है पहले तो पहले इसका असर देखना। फिर रा, रानी मान लेती है क्योंकि उसको वो अकेले रह के तंग आ जाती है किसी भी तरह से अपने हस्बैंड का प्यार पाना चाहती है। तो वो आ, फिर जब वो लंच करने के लिए जब आता है अपर्णा उसका हस्बैंड जब लंच करने आता है तो वो कुरुदावा को देख लेता है उसका बहुत ही इंसल्ट करता है उसको बहुत गुस्सा आता है। और वो इतना मतलब बदमाश रहता है इतना जालिम रहता है कि वो चाहता है कि ना वो रानी से खुद बात करे ना किस कोई बाहर वाला उससे आके मिले ना किससे वो बात कर सके। इस तरह से उसको लॉक करके रखता है तो उसको बहुत बुरा लगता है कि कोई बाहरी इंसान आके मेरी वाइफ से मिल रहा है इस तरह से। फिर कुरुदावा वहाँ से चली जाती है और बोलता है वो अपर्णा बोलता है अब मैं यहाँ पर एक डॉग रखूँगा ताकि कोई भी बाहरी इंसान यहाँ पे ना आ सके इस तरह से वो कहता है। अब रानी किचन में जाती है खाना बनाने के लिए, खाना तो बना चुकी रहती है और किचन में जाके वो पेस्ट को मिक्स करती है, रूट को मिक्स करती है और उसके खाने में तो और उसको दूध के गिलास में उसको मिक्स करती है और उसको दूध में मिक्स करके दे देती है। फिर देखती है रानी की क्या उसका रिएक्शन होता है तो देखती है कि ये जो अपर्णा रहता है उसका हस्बैंड बेहोश होकर गिर जाता है। अब रानी को कुछ समझ में नहीं आता है क्या हो गया है, मैंने इसको क्या खिला दिया मेरे हस्बैंड को। फिर पानी वानी के छींटे मारती है और किसी तरह से वो उठ जाता है और वो फिर वो उठ के उसको एकदम मतलब धक्का दे देता है रानी को, तो क्या कर रही हो करके, और वो फिर से उठ के तुरंत चला जाता है अपने मिस्ट्रेस के पास चला जाता है उसी तरह। तो अब रानी को समझ में आ जाता है कि इसको कुछ भी असर नहीं पड़ा है, इस रूट का कुछ भी असर नहीं पड़ा है। फिर नेक्स्ट डे कुरुदावा फिर आती है, उसका हाल चाल पूछने आती है कि क्या हुआ, मैंने तुम्हें जो रूट्स दिए थे उसका क्या असर हुआ, इस तरह से पूछने के लिए वो फिर से आती है। तो रानी बताती है कि नहीं उसके ऊपर तो कोई असर नहीं हुआ, बस वो बेहोश हुआ था। तो फिर वो बोलती है इस बार तुम बड़ा वाला जड़ी खिला देना, इसके इससे अच्छा असर होगा और वो ज़रूर तुमसे प्यार करेगा, इस तरह से वो कहती है। फिर अब कुरुदावा के जाने के बाद रानी करी बनाती है, कढ़ी बनाती है और अपर्णा फिर से आता है और अंदर बैठता है वो, तो फिर वो उसके करी में मिक्स कर देती है जड़ी बूटी को, इस बार बड़ा साइज़ वो डाले रहती है। और इसके पहले कुरुदावा ये भी कहती है कि लगता है जो तुम्हारी जो मिस्ट्रेस है जिसके से मिलने जाता है वो अपर्णा, उसका जो जो जाल है बहुत ही ज़्यादा गहरा है, तो उससे पीछा छुड़ाने के लिए तुमको बड़े रोट की ज़रूरत पड़ेगी, बड़े जड़ी बूटी की ज़रूरत पड़ेगी। तो वो रानी देखती है कि जब वो जड़ी बूटी का पेस्ट मिलाती है उस करी में, तो उस कली जो उस करी का जो रंग है ना एकदम रेड हो जाता है, उसमें से धुआँ निकलने लगता है, पूरे इसमें रूम में धुआँ भरने लगता है और एकदम डर जाती है क्या है ये तो ब्लड कलर का हो गया है, और वो एकदम मतलब घबरा जाती है उस करी को देख के। वो सोचती है कि कुरुदावा तो देख नहीं सकती, तो उसको पता नहीं कि इस ये किस कलर का हो रहा है, लेकिन अपर्णा जब देखेगा इसको तो क्या इसको पिएगा, वो नहीं पिएगा, उल्टा मेरी जान ले लेगा, इस तरह से वो सोचती है।
फिर वो सोचती क्या करूँ क्या करूँ? तो उसको उसको याद आता है कि उसके आँगन में एक एंट हिल रहता है, एक जो दीमक का जो टीला होता है ना, उस तरह से रहता है। तो वो वहाँ पर उसी को उड़ेल देती हूँ, सोचती है। और पहले तो फर्श में डालने की कोशिश करती है, लेकिन वहाँ पे का कलर चेंज होने लगता है तो सोचती है यहाँ पर अपर्णा को पता चल जाएगा। तो वो एंट हिल में जाके वहाँ पर उसको डाल देती है बरामदे में जाकर। और वहाँ पर एक उस एंट हिल में कोबरा रहता था, किंग कोबरा रहता था। तो कढ़ी वहाँ पे डालती है तो कोबरा उस कढ़ी को पी लेता है, उस करी को पी लेता है, जिसमें वो जो लव रूट डला रहता है। तो ये हमारी स्टोरी का यहाँ पर बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट आता है, टर्निंग पॉइंट है, क्योंकि यहाँ पे स्टोरी में एक नए कैरेक्टर की एंट्री होने वाली है। तो यहाँ ये जो स्टोरी में कोबरा कोबरा को हम नाग कहते हैं, कोबरा जो नाग, इच्छाधारी नाग रहता है वो। तो रानी उसको इसे नहीं देखती है कि रानी की वो जो कोबरा है इसको पी रहा है, क्योंकि फिर थोड़ी देर बाद देखती है कि जो कुत्ता उसको अपर्णा जो कुत्ता लेके आया था वो बहुत शोर करते रहता है, कुत्ता नाग को देख लेता है, बहुत शोर करता है। फिर अपर्णा अपर्णा जो रहता है वो रानी से पूछता है कि ये जो कुत्ता है इतना भौंक क्यों रहा है, क्या बात है, क्यों शोर कर रहा है? तो वो बोलती है कुछ पता नहीं मुझे क्यों शोर कर रहा है। फिर रानी के ऊपर वो हाथ उठा देता है, अपर्णा हाथ उठा देता है। अब ये सारी बातों को कोबरा देखते रहता है कि क्या हो रहा है, उसका हस्बैंड किस तरह से बिहेव कर रहा है, इस तरह सारी बातों को देखते रहता है। अब चूंकि जो उस कोबरा ने उस जड़ी बूटी को पी लिया रहता है तो उसके ऊपर जो असर, जो पहले अपर्णा के ऊपर असर होना था कि अपर्णा को उसके प्यार में पड़ना था, तो वो कोबरा ही रानी के प्यार में पड़ जाता है और उसको बहुत ज़्यादा उसको प्यार हो जाता है रानी से। तो किसी तरीके से वो बाथरूम के सहारे वो आ, का जो नाली रहता है उसके सहारे वो अंदर एंटर करता है। और वो जो नाग रहता है वो नॉर्मल नाग नहीं रहता है, वो इच्छाधारी नाग रहता है, इच्छाधारी सांप रहता है। आप इसकी स्टोरी जानते ही होंगे, तरह तरह का मूवीज बनता है इच्छाधारी नाग के ऊपर। तो वो किसी भी प्रकार का फॉर्म बना सकता है। तो उसने देख लिया रहता है कि उसका हस्बैंड कैसा दिखता है, तो उसके हस्बैंड के ही फॉर्म में वो आ जाता है, अंदर आ जाता है। पहले तो नाली से नाग बन के आता है, फिर उसके हस्बैंड के फॉर्म में आ जाता है। तो रानी एकदम शॉक हो जाती है, ये अपर्णा तो अभी अभी गया है, अपर्णा उसका जो हस्बैंड है ये कहाँ से आ गया करके। फिर अपर्णा फिर से आ गया करके उसको यकीन नहीं होता। फिर वो वो जो नाग रहता है इस बार जब वो अपर्णा के फॉर्म में आता है तो बहुत ही अच्छे से बातें करता है उससे, और वो बोलता है कि तुम क्यों डर रही हो मुझे, और तुम मुझसे अच्छे से बातें करो, हम लोग बातें करेंगे, इस तरह से बहुत ही पोलाइटली बात करता है। तो इस बात का उसे बहुत ज़्यादा आश्चर्य होता है कि अपर्णा तो हमेशा उससे बात ही नहीं करता है, जब भी बात करता है मुंह खोलता है, उसको डांटता है, उसको मारता है, इस तरह से। फिर वो जो नाग रहता है उससे उसके पेरेंट्स के बारे में पूछता है। अब यहाँ पर हमको कन्फ्यूजन ना हो करके हम इस अपर्णा को, जो कि नाग जो अपर्णा के फॉर्म में है उसको नाग ही कहेंगे। तो आप तो नाग उससे पूछता है कि तुम क्या है? तो अपने पेरेंट्स के बारे में बताओ, इस तरह से उसके बारे में पूछता है। फिर वो बोलते बोलते वो सो जाती है, बताती है अपनी सारी बातें। फिर वो देखता है कि नाग देखता है कि कुत्ता बहुत भौंक रहा है बहुत ज़्यादा। तो वो बोलता है नाग बोलता है कि कल से वो नहीं भौंकेगा और वो थोड़ी देर के लिए चला जाता है वहाँ पर बरामदे में चला जाता है कुत्ते से को भगाने के लिए। फिर नेक्स्ट डे क्या होता है सुबह सुबह ये वापस चला जाता है। सुबह सुबह ये जो नाग है अपना फिर से नाग के रूप में चला जाता है क्योंकि अपर्णा आने वाला रहता है। अपर्णा का पूरा रूटीन उसको मालूम रहता है कि अपर्णा दोपहर में आता है, उसके पहले उसको चले जाना है तो वो चला जाता है। फिर नाग वापस जाने के बाद उसके जाने के बाद अपर्णा थोड़ी देर बाद आता है, एंट्री करता है। अब वो अपर्णा तो वैसे ही अपने जैसे रहता है नॉर्मली उसी रूप में रहता है, बहुत ही मतलब ख़राब तरह का बिहेवियर रहता है उसका और वो बदलता नहीं है वो। तो रानी को फिर आश्चर्य होता है, ये क्या है कि आ, मतलब पहले अलग, रात में अलग बिहेवियर, दिन में अलग बिहेवियर, इस तरह से वो सोचती है, लेकिन उसको समझ में नहीं आता है। फिर अब क्या होता है कि नाग जो रहता है उस डॉग को मार देता है, जो डॉग बहुत भोंक भोंकते रहता है उसको मार देता है नाग। और काफ़ी ज़्यादा फाइटिंग होती है नाग और नाग और कोबरा नाग और डॉग के बीच में। तो नाग को भी बहुत सारी चोटें आ जाती हैं और उसके खून बहने लगता है उसके शरीर से। तो जब वो नेक्स्ट डे आता है बा, बाथरूम में जाता है और वहाँ पर अपना जो ब्लड रहता है ब्लड को धोता है और उसको धोने के बाद आता है तो रानी देखती है कि उसके जख्मों के निशान हैं। तो कुछ उस वो बोलता है कि मैं कांटों वाटों के पास चला गया था इस वजह से आ, मेरे में जख्म के निशान हैं। तो कहती है कि इसमें अभी मैं दवाई लगा देती हूँ, ऑइंटमेंट लगा देती हूँ, सब ठीक हो जाएगा। फिर वो मिरर बॉक्स लेके आती है और जब मिरर बॉक्स खोलती है वहाँ से ऑइंटमेंट निकालने के लिए तो देखती है कि मिरर में देखती है कि मिरर में देखती है कि वहाँ पर अपर्णा जहाँ पर बैठा था, अपर्णा मतलब वही नागा के रूप वाला जो अपर्णा, वहाँ पर एक सांप बैठा है। तो बहुत डर जाती है, बोलती है ये, बोल बताती है कि घबरा जाती है, बोलती है तुम जहाँ पर बैठे हो वहाँ पर तो एक नाग बैठा है। तो सारी बातें बताती है। फिर वो ये भी बोलती है कि सांप का नाम रात में नहीं लेना चाहिए इस तरह से। तो वो जो नागा बोलता है तुमको ऐसे ही भ्रम हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। और वो फिर ये सुनकर नाग बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है और ऐसे उसकी बातें होती रहती हैं और दोनों बहुत अच्छे से बातें करते हैं। उसके शोल्डर में अपना सिर रख के रानी सो जाती है और इस तरह से हर रात वो आने लगता है, ऐसे ही सिलसिला चलने लगता है। रोज़ वो आता था और उन लोग का आपस में प्यार बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, एक दूसरे से उन लोग बातें करते हैं और मॉर्निंग में फिर वो सब कुछ चेंज हो जाता है। तो नेक्स्ट डे अपर्णा देखता है, अपर्णा जो उसका हस्बैंड रहता है रानी का, कि डॉग मरा हुआ है। तो वो डिसाइड करता है कि इस बार मैं डॉग तो मर गया तो इस बार मैं नेवला रखूँगा, सोचता है। तो अब क्या होता है कि डेली नाग आने लगता है और अब जो अपर्णा मंगूस लेके आ जाता है नेवला लेके आ जाता है और नाग और मंगूस के बीच में बहुत बड़ी फाइटिंग होती है इस बार। आप तो जानते ही होंगे कि नाग और मंगूस की बहुत दुश्मनी होती है। तो इस बार जो मंगूस रहता है बहुत ही बड़ी फाइट देता है नाग को और उसके बहुत ज़्यादा चोटें लग जाती हैं उसको, नाग को, और वो जगह जगह से कट हो जाता है। तो बहुत दिन तक, पंद्रह दिन तक वो नहीं आता है, नाग नहीं आता है, रानी से मिलने नहीं आता है। रानी बहुत उदास हो जाती है कि क्यों नहीं आ रहा है, और वो बस उसी समय जो उसका जो अपर्णा रहता है, उसका हस्बैंड, रियल हस्बैंड, वही बस आता था दोपहर में और रात में नहीं आता था जो नागा है, तो उसको बहुत ज़्यादा दुख लगता है। तो फिर नेक्स्ट डे जब उसका जख्म थोड़ा सा ठीक होता है तो आता है। फिर वो उससे कुछ नहीं पूछती है, चुपचाप उसके जख्मों में उसको दवाई लगाती है और वो बहुत ही चुप रहती है। कम से कम वो आ गया है, इसी से उसको संतुष्टि रहती है। फिर रानी को समझ में नहीं आता कि ये दिन में कुछ और रहता है, रात में कुछ और रहता है। दिन में तो बहुत ही रूडली बिहेव करता है ये मेरा हस्बैंड, और रात में बहुत ही प्यार से बात करता है, तो इसको दिन और रात का चक्कर समझ में नहीं आता। फिर यहाँ पर क्या होता है कि अब रानी रानी नाग को बताती है कि क्योंकि नाग इतने दिनों से आ, आ, नाग को बताती है कि नाग इतने दिनों से नहीं आया था, तो नाग को बताती है कि मैंने ये बात किसी को नहीं बताई, लेकिन अब तुमको मैं बता रही हूँ कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। और जब वो बात सुनता है नाग तो उसको बहुत ज़्यादा शौक हो जाता है, शौक कि उसको तो पता रहता है कि वो नाग है और अपर्णा उसका हस्बैंड कोई और है, और उसे ये भी पता रहता है कि जो उसका हस्बैंड है उसने उसको टच नहीं किया है, रानी को टच नहीं किया है, तो ये रानी तो बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाएगी, इस तरह से वो सोचने लगता है। फिर नाग कहता है कि तुम इस बात को किसी को बताई तो नहीं हो? तो रानी बोलती है कि नहीं, मैंने तो अभी तो बताई है तुमको ये बात। हाँ, तो बोलता है ठीक है, मुझे अभी बता दी, ठीक है, लेकिन मेरे को ही इस बात को दोबारा तुम नहीं बताना। तो बोलती है अब अब दोबारा नहीं बताना, अभी तो बता रही हूँ, फिर क्या दोबारा नहीं बताना, इस तरह से उसको बहुत कंफ्यूजन हो जाता है। फिर वो रानी कहती है कि लेकिन कभी ना कभी तो ये बात पता चल जाएगी, क्योंकि मैं प्रेग्नेंट हूँ तो ये बात बाहर आ जाएगी। तो बोलती हाँ, वो बोलता है, नाग बोलता है ना कभी कभी तो पता चल जाएगी, लेकिन फ़िलहाल इसको तुम सीक्रेट रखना कि तुम प्रेग्नेंट हो और किसी से इसको डिस्कस नहीं करना, मेरे को भी डबल नहीं बताना। अब क्या होता है, एक्चुअली मैं नाग चाहता था कि वो जो सुबह में उसका जो हस्बैंड आएगा अपर्णा, उसको ये इस बात को ना बताए कि वो प्रेग्नेंट है। अब क्या होता है कि स्टोरी थोड़ी आगे बढ़ जाती है और अपर्णा देखता है कि उसकी अपर्णा जो रियल उसका हस्बैंड रहता है वो देखता है उसका टमी बढ़ रहा था, उसका पेट मतलब बढ़ रहा था क्योंकि प्रेग्नेंट थी। तो बोलता है तुमको शर्म नहीं आती क्या तुमको, उसको बोलता बहुत ज़्यादा उसको डांटना पीटने लगता है, उसको कहता है कि तुम पूरे दिन तो मैं तुम्हारे पास रहता नहीं हूँ, मैंने तुमको टच भी नहीं किया है और तुम कैसे प्रेग्नेंट हो सकती हो? इस तरह से वो तरह तरह से लांछन लगाता है, क्वेश्चन करता है और उसको साथ दोनों की फाइटिंग भी होती है और उसके ऊपर एक मतलब पत्थर भी फेंकने लगता है उसकी टमी के ऊपर ताकि उसका मिसकैरेज हो जाए। फिर वो बोलता है कि अब मैं तुमको देख लूँगा, मैं पूरी पंचायत बिठाऊँगा, इस गाँव में पंचायत बिठाऊँगा और पंचायत के सामने ही फैसला होगा कि तुम्हारे जैसे जो जो गिरी हुई औरत का फैसला पंचायत ही करेंगे, क्योंकि मैं तो इस बच्चे का बाप नहीं हूँ, इस तरह से उसको धमकी देता है। अब रानी बहुत रोने लगती है, क्योंकि ये सारा चक्कर तो इसको समझ में आया नहीं रहता है। फिर रात होती है, रात होते ही नागा आता है, नाग जो अपर्णा के फॉर्म में एंटर होता है। तो नाग के आते ही रानी फिर रोने लगती है और फिर वो नाग उसे बहुत ही प्यार से समझाता है और सारी बातें को जब रानी बताती है तो वो पंचायत तक पहुँच गई है बात तो अब क्या करें करके। तो तो रानी उसको बोलती है, उसको अपर्णा ही समझती है नाग को तो बोलती है तुम इतनी मतलब सुबह तो बहुत ही बुरी तरह से मेरे से बिहेव करके गए थे, तुमको इतनी बेइज्जती ही करनी है मेरी, तो तुम उसको डायरेक्टली मार ही क्यों नहीं देते, तुम मुझे पंचायत के सामने क्यों जलील करना चाहते हो, क्यों मेरी बात को वहाँ ले जाना चाहते हो, इस तरह से वो आ, बोलती है। तो वो नाग उसको समझाता है, बोलता है कि अब पंचायत तो बैठी नहीं है तो बैठेगी ही, उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, उसको मैं कुछ नहीं कर सकता, बोलता है। तुम बस एक काम करना, पंचायत तुमसे सच्चाई का सबूत मांगेगी, तुमसे तुमसे मांगेगी कि तुम सच हो कि तुम गलत हो, इस तरह से। तो तुमको जो भी उनके सामने बोलना है उसको सच बोलना है। तो तुम वहाँ पर जो क्या होता था, वहाँ पर जब पंचायत में इस तरह से औरतों को बुलाया जाता था ऑडियल, तो स्नैक ऑडियल होता था। स्नैक ऑडियल मतलब होता है कि जो भी दोषी है उसको नाग को हाथ में रख के कसम लेनी पड़ती थी कि वो सच सच बोल रही है कि झूठ बोल रही है, या तो कोई लोहे के रॉड को लेके उस तरह से कसम खाते हैं इस तरह से। तो तुम स्नैक ऑडियल करना, स्नैक शपथ लेना और तुम जो भी बोलना अपने दिल से बोलना और जो सच है उसी को बोलना, इस तरह से वो समझाता है उसको। अब रानी काफ़ी शॉक्ड हो जाती है, वो बोलती है ऐसे मैं कैसे कर सकती हूँ, बोलती है इतनी बेजिल्लत और बेइज्जती मेरी होगी, बोलती है अगर मारना ही चाहते हो तो डायरेक्टली मार दो, मैं किंग कोबरा को हाथ में लूँगी तो क्या किंग कोबरा मुझे छोड़ देगा, क्या मुझे कुछ करेगा नहीं? तो नाग बोलता है कि नहीं नहीं कुछ नहीं करेगा तुमको, अगर तुम सच बोलोगी तो वो नाग कुछ नहीं करेगा, इस तरह से उसको समझाता है, बस तुमको सही बोलना है। फिर वो ये भी कहता है कि बस इतना याद रखना कि जो बोलो सच बोलना और अपने माइंड में जो दिल की बातों को ही बोलना, और अगर तुम गलत बोली तो सचमुच में वो काट लेगा नाग। रानी बहुत डर जाती है, रानी को कुछ समझ में नहीं आता, लेकिन वो कुछ कर भी नहीं सकती थी। तो अब उसके अकॉर्डिंग तो वो अपर्णा ही है, तो लेकिन अपर्णा की ये दो दो रूप उसको समझ भी नहीं आते, फिर से कंफ्यूजन में रहती है वो कि ये रात में क्या मुझे समझाता है, दिन में क्या, दिन में तो कुछ अच्छे से बातें ही नहीं करता, फिर से वो परेशान रहती है। फिर अब नेक्स्ट डे पंचायत का बैठती है, पूरे गाँव के लोग आए रहते हैं। और ये बात जब पूरी फैल जाती है कि कोई जो महिला है, कोई जो औरत है, वो स्नैक ऑर्डर लेने वाली है, वो किंग कोबरा को हाथ में लेके शपथ लेने वाली है तो और ज़्यादा भीड़ गैदर हो जाती है तमाशा को देखने के लिए कि देखेंगे क्या होता है करके। और रानी के लिए तो ये बहुत ही बेइज्जती वाली बात रहती है, लेकिन बाकी लोगों के लिए एक तमाशा रहता है। तो वहाँ पे कई लोग आए रहते हैं, बहुत सारे लोग बैठे रहते हैं गाँव के बड़े बड़े लोग, और वहाँ पे कई ऑप्शन रहते हैं, किसी को हॉट रॉड आयरन को लेना रहता है, शपथ लेना रहता है तो किसी को कोबरा को हाथ में लेके। तो तो क्या होता है कि जैसे ही ये जो जो पंचायत रहता है उस जाती है वो उस रानी कोबरा के पास मतलब जाती है, जब कोबरा बाहर निकाला जाता है कोबरा को तो पहले तो बोलती रहती है नागा के बातों में आके कि वो स्नैक ऑर्डियल लेगी तो वो डर जाती है, इतने भयानक कोबरा को जब देखती है तो डर जाती है, सोचती है यहाँ पर तो मेरा बचना मुमकिन ही नहीं है। तो बोलती है, नहीं नहीं नहीं, मैं कोबरा को हाथ में नहीं लूँगी, मैं आयरन रॉड को ही हाथ में लेके शपथ लूँगी, इस तरह से वो बोलती है। तो अब तो वो जो लोग रहते हैं आयरन रॉड को हिट करने लगते हैं, गर्म करने लगते हैं, ताकि उसको गर्म रॉड को रानी हाथ में ले। उसी दौरान क्या होता है कि कुरुदावा रहती है, जो ब्लाइंड वुमन रहती है, वहाँ पे आ जाती है और वो चिल्लाते रहती है, अपर्णा, कपड़ना कपड़ना करके चिल्लाते रहती कपड़ना जो उसका बेटा रहता है कुरुदावा का तो उसका नाम लेती है, कपड़ना कपड़ना कहाँ चला गया बेटा, तो मुझे छोड़ के कहाँ चला गया। इस तरह से बहुत ही दुखी रहती है वो। तो रानी उसके पास दौड़ते हुए जाती है, कुरुदावा कुरुदावा मेरी मदद करो, मुझे इस बेइज्जती से बचाओ, तुम तो जानती हो ना करके सारी बातें वो बोलती है। तो कुरुदावा उसकी बातों को ध्यान नहीं देती, क्योंकि कुरुदावा तो अलग ही धुन में रहती है, क्योंकि उसका बेटा उस खुद से खो जाए रहता है। और ये जो सब प्लॉट है, ये जो कुरुदावा और ये जो कपर्णा की जो स्टोरी है, इस स्टोरी में, मेन स्टोरी में, जो सब प्लॉट है, छोटी सी कहानी है इसमें। तो क्या है कि हमेशा से उसके बेटे को एक लड़की दिखती थी, लड़की जो कि कहते हैं कि यक्षिणी थी। यक्षिणी वो रियल वुमन नहीं थी, यक्षिणी थी एक तरह से, स्नैक वुमेन थी या कोई और थी, तो इस तरह से। लेकिन वो जब बताता था कपर्णा कि देखो मुझे एक औरत दिख रही है माँ, इस तरह से, तो जो कुरुदावा उसकी बातों को ध्यान नहीं देती है। तो कुरुदावा बताती है रानी को कि हमेशा उसको लगता था कि उसके घर में कुरुदावा और कपर्णा के अलावा कोई और रहती है, कोई और ऐसी औरत रहती है जिससे बातें करता है, मेरा बेटा बातें करता है और वो उसके पास वो जाना चाहता है। वो एक तरह से वो नॉर्मल ह्यूमन बीइंग नहीं है, वो एक यक्षिणी है, इस तरह से। वो सारी बातों को जब बताती है तो तो क्या होता है कि बस वो ह्यूमन नहीं थी, इतना करके वो बताती है। फिर वो चली जाती है और वो बोलती है कि मेरे बेटे की ज़िंदगी से चले जाओ, इस तरह से जब मैं उसको कहा तो वो मेरे बेटे को ही लेके चली गई। वो जो यक्षिणी थी, वो स्नैक वुमन मेरी बेटी को ही लेके चले गई करके वो बता बताती कुरुदावा, और बहुत ज़्यादा रोने लगती है वो और वो चली जाती है वहाँ से। अब जब कुरुदावा वहाँ से चली जाती है तो उसके ऊपर बहुत दया आती है रानी को, और कुरुदावा के बाद वो सोचने लगती है कि कुछ ना कुछ बात है, वो सारी चीज़ों को अब वो लाइन अप करने लगती है कि इसके पास लड़का जो है, इसके पास स्नैक वुमेन आता, आती है और यहाँ पर अपनी सारी स्टोरी को कनेक्ट करने लगती है। तो वो सोचने लगती है कि मेरी जो डिज़ायर थी, मेरी जो इच्छा थी कि मुझे एक इंसान का प्यार मिले, मेरे हस्बैंड का प्यार मिले, मेरी इच्छा ही आ, कुछ उसमें कुछ हो गया इस तरह से सोचती है वो। और बोलती है कि वो सोचने लगती है, मनी मन सोचने लगती है कि हो ना हो कोई और इंसान है जो मेरे पास आता था। तो इस तरह से तो क्या हमारे डिज़ायर्स भी हमारे बेडरूम तक पहुँच सकते हैं, इंसानी रूप लेके ऐसा वो बोलती है। तो यहाँ पे हम समझ सकते हैं कि उसको एक अंदाज़ा होने लगता है कि जो रात को आता है वो नाग है, वो अपर्णा नहीं है, जो उसका हस्बैंड है, रियल हस्बैंड है वो नहीं है। तो क्योंकि अपनी स्टोरी को वो कुरुदावा की स्टोरी के ज़रिए समझ सकती है कि अपर्णा के पास, अपर्णा के बदले में नाग आता था, वैसे ही कपर्णा के को लेके यक्षणी चली गई इस तरह से। फिर अब वो वापस आ जाती है कि ठीक है, वो बोलती है अब मुझे जीने मरने का कोई खौफ नहीं है, बोलती है अब मुझे स्नैक ऑडियो ले लेना है, कोबरा पर ही हाथ रख के शपथ लेना है। तो बाकी जो गाँव वाले बोलते हैं ये क्या है, एक बार स्नैक के ऊपर शपथ लूँगी बोलती है, एक बार रॉड के ऊपर लूँगी, तो बोलती है नहीं मैं तो कोबरा के ऊपर ही शपथ लूँगी। फिर वो कोबरा को निकाला जाता है और फिर वो आ, फिर वो टच करूँगी बोलती है इसको, तो कोबरा को हाथ में लेती है वो और कोबरा को हाथ में लेके बोलती है कि जब से मैं इस गांव में आई हूँ, शपथ लेती है कि जब भी सब जब से मैं इस गांव में आई हूँ तो मैंने सिर्फ दो ही इंसान को टच किया है कि दो ही इंसान ही लोगों ने मुझे, दो ही मैन लोगों ने, दो ही आदमी ने मुझे टच किया है, एक तो कोबरा और ये कोबरा और ये मेरा हस्बैंड अपर्णा, इस तरह से वो बोलती है। और जब जैसे ही वो बोलती है तो कोबरा उसके हाथ से निकलता है और उसके हेड में बैठ जाता है, हेड के ऊपर बैठ जाता है, अपना फन को फैला के बैठ जाता है और सारे, और उसके बाद फिर उसके बाद उसके गर्दन में इस तरह से वो लग जाता है जैसे कि माला हो, जैसे कि उसको हार पहना रहा हो, इस तरह से पहनाता है। फिर वो उसके इसमें सिर में बैठ जाता है। तो जो गांव वाले सीन को देख के बहुत ज़्यादा आश्चर्य में पड़ जाते हैं, ये क्या हो रहा है, ये तो नॉर्मल ह्यूमन बीइंग हो नहीं सकती। अगर नॉर्मल ह्यूमन बीइंग रहेगी तो कोबरा तो काट देता उसको, लेकिन कोबरा उसको एक तरह से हार पहना रहा है, उसके सिर के ऊपर बैठ रहा है, ये देवी है, देवी है करके सब लोग चिल्लाने लगते हैं, देवी है देवी, एकदम मतलब उसके पैरों में गिर जाते हैं सबके सब। और सब सबको पछतावा होता है कि हमने इसके साथ क्या किया करके। और उन लोग और अपर्णा को समझाते हैं कि तुमको डरने की ज़रूरत नहीं है, तुमको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये जो तुम्हारी जो बीवी है वो देवी है और ये देवी ने तुम्हारे घर में मतलब आई है, वो तुम्हारे बीवी के शक्ल में, तो तुम इसके साथ बहुत अच्छे से रहो और इसका अच्छे से ख्याल रखो, इस तरह से समझाते हैं।
अब अपर्णा को समझ में तो नहीं आता है, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकता था, पंचायत के फैसले के आगे वो कुछ भी नहीं उसकी चल रही थी। फिर उस भीड़ में जहाँ पर ये सारे लोग इकट्ठा थे, पूरे गाँव के लोग इकट्ठा थे, उस भीड़ में अपर्णा की मिस्ट्रेस भी थी। अपर्णा की वो कॉक्यूबाइन, उसकी जो कहना चाहिए जो औरत जिसके साथ वो जाता है वो भी रहती है, वो भी सारा सीन देखती है, वो भी रानी के कदमों में गिर जाती है और बहुत ही उसको पछतावा होता है, उससे माफ़ी मांगने लगती है कि मैंने इस देवी के साथ कैसा छलावा किया इस तरह से। और अपर्णा भी उसको माफ़ी माँगता है, हालाँकि वो उसे बहुत ही अभी कन्फ्यूज़न रहता है कि वो तो कभी उसको टच भी नहीं किया रहता है रानी को, कैसे वो प्रेग्नेंट हो सकती है करके इस तरह से, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकता था। अब वो उसको जैसे कि नागा ने कहा था कि तुम्हारा हस्बैंड तुम्हारा गुलाम बन के रहेगा, तो अब उसको एक तरह से गुलाम बन के रह जाता है उसको, जैसा कि नाग ने कहा था। अब अब क्या होता है कि उस रात उन लोग बहुत अच्छे से आते हैं, अच्छे से रहते हैं। फिर वहाँ पर कुछ समय के बाद उसका बेटा भी पैदा हो जाता है और उन लोग सोते रहते हैं और नाग और उसका वहाँ पे सोते रहते हैं रानी और उसका हस्बैंड और वहाँ पे उसका बेटा भी सोते रहता है। फिर क्या होता है कि उस रात एक दिन नाग आता है और नाग जब एंटर होता है उस उस ड्रेन के थ्रू आता है तो वो देखता है रानी को सोते हुए देखता है, वहाँ पे बगल में अपर्णा को देखता है और बेटा भी रहता है, तो उसको बहुत ज़्यादा दुख होता है, उसको बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है। बोलता है रानी मुझे इतना प्यार करती थी, मैं उसे बहुत प्यार करता था, लेकिन उसको कुछ समझ नहीं आता। और बोलता है कि मैंने ये मेरा बच्चा है, लेकिन अब ये अपर्णा का बच्चा कहला रहा है इस तरह से। उसको ऐसा लगता है कि क्यों ना मैं रानी को मैं काट लूँ और उसको हमेशा हमेशा के लिए अपने पास ले जाऊँ और हमेशा हमेशा के लिए मेरी हो जाएगी, इस तरह से वो सोचता है। लेकिन अगले ही पल वो जब काटने के लिए सोचता है तो सोचता है नहीं अब मैं इसको काट नहीं सकता, मैं इसको बहुत प्यार करता हूँ तो मैं इसे काट कैसे सकता हूँ, अब मैं किंग कोबरा रह ही नहीं गया हूँ, अब मैं कोई नॉर्मल स्नैक बन गया हूँ जिसमें कोई पॉइजन नहीं है, इस तरह से मैं कोई ग्रास स्नैक बन गया हूँ, अब मैं इसे काट नहीं सकता बोलता है। तो अब मैं क्या करूँ सोचता है वो। फिर वो सोचता है कि इससे इसके कितने लंबे बाल हैं, घने घने बाल हैं किंग कोबरा की तरह, तो उनके बालों को वो लेता है, रानी के बालों का लट बनाता है और एक फंदा तैयार कर लेता है और उस फंदे में वो फांसी का फंदा बना के वहीं पर वो मर जाता है नाग। तो मर जाता है तो आ, तो बोलता है कि अब ऐसा होगा कि उसके ख्वाबों में जागेगी ये तो फिर उसको फिर से नींद आ जाएगी। अब वो लास्ट टाइम वो अपना चेंज करता है और उस तरह से वो फाइनली अपना लूप बना के सुसाइड कर लेता है। तब क्या होता है कि रानी जैसे ही उठती है, उसके अपने बाल काफ़ी हैवी लगते हैं उसको रानी, और वो कॉम्ब करती है तो वहाँ पे मरा हुआ स्नैक निकलता है, डेड स्नैक बाहर आता है और वहाँ पर से गिर जाता है। फिर अपर्णा कहता है कि तुम सचमुच ही देवी हो, तुमने हमको बचा लिया, इस तरह से वो कहता है। तो फिर यहाँ पे सारी स्टोरी को जब बताता है, स्टोरी बताती है इतना, और उन लोग खुशी खुशी रहने लग जाते हैं करके, और फिर वो चली जाती है, स्टोरी ये कहानी बता के चली जाती है। अब जो फ्लेम रहती है, जो फ्लेम लोग बाकी जो स्टोरी को सुनते रहते हैं उस टेंपल में, उस मंदिर में, वो लोग बोलते हैं ये कैसी स्टोरी है, ये कैसा एंडिंग है कि जो स्नैक जिस इतना प्यार करता था, जो नागा उसको प्यार करता था, वो मर गया, हम इस एंडिंग से बिल्कुल ही सेटिस्फाइड नहीं हैं, तुम इस इसकी एंडिंग को चेंज करो। तो ड्रामाटिस्ट बोलता है, जो जो इस स्टोरी को सुनते रहता है, तो बोलता है मैं कैसे चेंज कर सकता हूँ, स्टोरी ने तो सुना के चला गया, चली गई है स्टोरी, तो यही स्टोरी है। तो वो उन लोग बोलते हैं, फ्लेम्स बोलते हैं, तुम ड्रामाटिस्ट हो, तुम जिंदा हो, तुम्हारी मौत नहीं हुई है, तुम इसको चेंज कर सकते हो। तो ठीक है, मैं एक अल्टरनेटिव एंडिंग देता हूँ बोलता है। फिर वो चेंज करता है, बोलता है कि जो कपड़ना जो नाग रहता है वो रानी के बालों में रहता है। फिर वो स्नैक जब वहाँ पे रहता है, फिर रानी को बहुत ही अपना बाल हैवी लगता है, तो फिर से वो अपर्णा को बोलती है कि मुझे मेरे बालों के लिए कॉम लाइए, और वो कॉम करता है अपर्णा, तो एक जिंदा स्नैक गिरता है। इस बार जिंदा स्नैक गिरता है तो अपर्णा बहुत घबरा जाता है। फिर बोलता है कि इसको स्नैक को मारने के लिए मैं लकड़ी लेके आता हूँ, लकड़ी लेने जाता है। फिर रानी उसको बोलती है कि तुम क्यों आ गए हो, तुम यहाँ पर क्यों आ गए, तुमको मालूम है ना अपर्णा तुमको मार डालेगा, तुम चले जाओ यहाँ से। तो फिर फिर रानी सोचती है कि इसको मैं अपने बालों में छुपा लेती हूँ। तो फिर वो जो स्नैक रहता है बहुत ही पतला रूप ले लेता है और रानी उसको अपने बालों में छिपा लेती है और बोलती है कि तुम हमेशा ही ये मेरे बालों में रहना और हमेशा मेरे साथ रहना, हम लोग कभी भी अलग नहीं होंगे इस तरह से। और फिर अपर्णा जब आता है तो बोलती है वो बाथरूम के साइड से निकल गया, नाग निकल गया, इस तरह से वो बोल देती है, उसको झूठ बोल देती है। फिर इस तरह से हमेशा हमेशा के लिए रानी और नाग भी साथ में रहते हैं और अपर्णा भी रहता है। तो ये एंडिंग फ्लेम्स को पसंद आती है और ये स्टोरी है Nagamandala की। Thank you so much for listening.